Hello friends, आज मैं आपको Young and Beautiful ये 2013 की एक French movie explain करने वाला हूँ इस movie में हमारी main character अपने आपको discover करती है उसके बाद एक गलत रास्ता यानि prostitution में चली जाती है इसके बाद कुछ होता है जिसके उसकी पूरी life change हो जाती है ये आज की हमारी movie की storyline है explanation start करने से पहले मैं आपको request करता हूँ कि प्लीज अगर आप कोई वीडियो अचा लगा तो इस पर comment और like जरूर कर दीजेगा तो बिना किसी देरी के explanation start करते है movie start होती है और हमारी main character इसाबेला ये एक beach पर सन्बात ले रही है उसका अभी अभी एक boyfriend बना हुआ है उसे ढूनती ढूनते वो उसके घर तक आया था इसाबेला कहा है कि किसी को भी पता नहीं था उसे ढूनते हुए उसका brother Victor ये sea shore तक आया उसे बताता है कि उसका boyfriend आया हुआ था इसाबेला बोलती है कि मदर को ये सब बात नहीं पता चलनी चाहिए उसकी मदर उसे बहुत सारे questions पुछेगी और उसे अच्छा नहीं लगता और एक problem ये भी है कि इसाबेला फ्रेंच है और उसका boyfriend जर्मन ये बात जब किसी को पता चलती है तो क्रिंजी moment हो जाता है तो इसलिए चुबा कर रखना चाहती है इसाबेला चाहती थी कि मदर को पता ना चले पर मदर को पता चल चुका है मदर इसाबेला को कहती है कि एक रात हो हमारी family के साथ डिनर कर सकता है इसाबेला कहती है कि वो इतना smart नहीं है मैं उसे कही भी invite नहीं करना चाहती इसावेला का बॉइफरेंड बीच पर था तो वो भी वहाँ पोज गई बॉइफरेंड का नाम फिलिक्स है फिलिक्स इसावेला के पास आता है रात में एक पार्टी होने वाली है तो उसमें उसे इन्वाइट करता है वो पार्टी में तो जाना जाती है पर अगर सबके सामने गए तो प्रालम आ सकता है उसका परदर उसकी फैमिली को डिस्ट्राइक करता है और इसावेला पीछे के दरवाजे से निकल जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि इसावेला और फिलिक्स ये दुनों बीच पर वॉक करते है आइसक्रिम खाते बीच की सैंड पर हैंग आउट करते हैं ये दोनों फिर यहीं इंटिमेट हो जाते हैं इसावेला का यह फर्स टाइम था राद में फिलिक्स इसावेला को घर तक छोड़ने के लिए आता है इसावेला का ब्रदर वरेड था तो इसावेला के रूम में ही सो रहा था उसे एक्चुली पता था कि आज इसावेला क्या करने वाली है ये ब्रदर सिस्टर एक दूसरे के साथ ट्रांस्परेंट है विक्टर इसावेला से बोच्छता है कि वो कैसी है पर इसाबेला उसे बहाँ से निकल जाने के लिए कहती है उसके लिए ये ज़रा अजीब experience था एक दो दिन में इसाबेला का 17th birthday आता है यहाँ celebration के लिए उसने फिलिक्स को नहीं बुलाया यह summer चल रहा था अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ आई हुई थी एक्च्वल में उसकी मदर और फादर का डिवास हो चुका है तो हर summer वो अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ आती रहती है उससे पदा था कि उसकी और फिलिक्स की relationship जदा आगे नहीं जा सकती है वैसे भी उसे सिर्फ वो यूजी कर रही थी जब वो फिर से अपने घर return हो रही है तब रस्ते बर उसे फिलिक्स दिखता है पर वो फिर से मोड कर भी नहीं देखती है लाइफ के साथ आगे बढ़ जाती है इसके बाद हम directly autumn season देखते है बहुत सारा time गुजर चुका है इसावेला अपने एक client से मिलने के लिए hotel में आई हुई है वो पैसो के लिए आजकल लोगों के साथ सोती है आजकल उसका client एक बहुत ही बुड़ा आदमी है वो जब इसावेला को देखता है तो कहता है कि तुम्हारी age तो तुमने बहुत ही जादा वदाई थी उसे वो underage लगती है इसावेला भी कहती है कि तुम भी तुम्हारे photo जैसे नहीं हो उसने एक online website पर register किया था जिससे उसे client मिलते है इसी वज़े से इन दोनों को जो info मिली है कि obviously जरा सी गलत है ये जो अब hotel का client है इसका नाम है George George फिर इसावेला को उसके पास बैठने के लिए कहता है उससे हो पोचता है क्या तुम student हो इसावेला गेती कि हाँ वो कहता है कि आज कल हालत ही खराब चल रहे है George फिर इसावेला को उसके पास बैठने के लिए कहता है उसे सहारता है और बोलता है कि तुमारी eyes बहुत ही beautiful है इन में एक अरजीव सा दर्थ है इसके बाद ये दोनों intimate हो जाते है इसके बाद हमें directly इसावेला का classroom दिखाया जाता है इस classroom में एक poem पर discussion चल रहे है वो poem क्या थी ये important नहीं है क्योंकि इस discussion से इस movie की story पर एक background commentary की जाती है इसमें से एक लटका कहता है कि summer था summer में आपको joyful एक happiness मैंसूस होता है उसमें जो नशा है इसके बारे में poem थी दूसरा लटका कहता है कि ये poem joy और sadness के बारे में है एक adventure हुआ पर उसके बाद भी आप अकेली ही रहे गए इसमें से दूसरी लटकी कहती है कि ये poem प्यार ढूनने के बारे में है अगर हम movie की situation देखे तो इसावेला ये सब क्यों कर रहे है ये भी यहाँ से define होता है समर खतम हो जाने के बाद इसावेला को एक adventure चाहिए था इसलिए वो ये सब कर रहे है इसमें और एक mini निकल कर आता है ये सब वो कर रहे है पर फिर भी sad है वो कुछ ना कुछ तो सही ढूरना चाती है पर अभी तक उसे कुछ भी मिल नहीं रहा इसावेला के class में एक लड़का उसे पसंद करता है पर उसे हो ज़्यादा भाव नहीं देती है इसावेला continuously अलग-अलग client से मिलती रहती है एक businessman उसे hire करता है सिर्फ अपने आपको please करता है पर उसे touch भी नहीं करता उसे हो पूरे पैसे नहीं देता इसावेला उसे बुछती है तो कहता है कि तुमारी इतनी ज़्यादा prize नहीं है वो उस पर कुछ भी कर नहीं पाती है एक दिन उसकी मदर उसे ठेटर ले जाना चाती है पर इसावेला गयती है कि मुझे बहुत सारा study करना है मैं नहीं आ सकती है उसके मदर उसे समझाती है कि जब मैं तुमारी एज़ की थी तो बहुत मज़े करती थी पार्टीज में जाती थी अलग-अलग चीज़ें ट्राय करती थी ये conversation थोड़ी सी quirky है क्योंकि इसावेला क्या करती है इसके बारे में मदर को कुछ भी आइडिया नहीं है जब ए ठेटर पोचते है वहाँ पर इसावेला को उसका client George दिखता है वो एक तुछी लड़की के साथ वहाँ आया हुआ है इंटर्वल में इसावेला उसके सामने जाकर उसे डर्टी लूप देती है यहाँ पर इसावेला नोटिस करती है कि उसके मदर उनके family friend के साथ flirtitiously बात कर रहे है उसे लगता है कि उसकी मदर का affair चल रहा है अल्रेडी इसावेला को उसके stepfather और मदर के साथ रहना पड़ता है थोड़ी दर में इसावेला को जॉज का message आ जाता है इसके बाद यह regularly मिलने लग जाता है एक दिन वो जॉज से पुछती है कि ठेडर में तुम्हारे साथ वो लड़की कौन थी जॉज कहता है कि वो मेरी daughter थी बहुत सालों तक हमने एक दुसरे से बात ने की थी अब मैं हम दोनों में relationship सुतारना चाहता हूँ इसलिए मैं उससे मिलता रहता हूँ जॉज इसावेला उससे पुछती है क्या तुम अच्छे husband हो गयता है कि मैं try करता हूँ जॉज इसावेला से भी उसके बारे में पूछना चाता है पर वो कुछ भी बताती नहीं इस बार जब वो intimate हो रहे थे तो अचानक से heart attack की वज़े से जॉज की death हो जाती है इसावेला बहुत डरती है उससे बचाने की कोशिश करती है पर करनी बाती है वो जल्दी से वहाँ से भागने की कोशिश कर रहे थे पर बात्रूम में वो गिर गए उसके सर पर थोड़ी सी चोट आती है यही बात्रूम में जॉज कुछ पफ़मंस की गोलिया लेता था ये भी उसे मिलती है इनी गोलियों की वज़े से उसे हाट अटाक आ गया पुलीस को पता चलने के बात इन्वेस्टिकेशन होती है डारिकली इजबेला की मदर सिल्विया के पास पुलीस आते है इजबेला क्या करती है इसके बारे में सब कुछ बताते है जो इन्सिडेंट हुआ था इसके बारे भी भी मदर को पता चलता है मदर पहले तो बिलिव नहीं कर पाती उसे लगता है कि इसावेला यह सब नहीं कर सकती जब पुलीस उसे सब सबुत दिखाते है इसावेला जेचिस होटेल में जाती थी वहां के CCTV कैमेरे से निकाले हुए इमेज जब वो देखती है तब उसे शौक लगता है पुलीस उसे कहते है कि इसावेला सतरा साल की है इसी वज़े से उसे कुछ भी सजा विगरा नहीं होगी लीगली तो उसे विक्टिम ही माना जाएगा और भी इन्वेस्टिकेशन के लिए सिल्विया के साथ वो घर पर आते है इसावेला का लैप्टोप वेगरा देखते है वहाँ पर उन्हें इसावेला इंटरनेट से क्लाइन ढूंद दी थी यह सब पता जल जाता है इसावेला ने सब कुछ पैसे सेव करकर रखे थे यह सब पैसे भी उन्हें मिल जाते है जब इसावेला घर पर आती है तो उसकी मदर उसे बहुत मारती है उसे बुछती है तुमने किया क्यो इसावेला उसे कुछ भी नहीं बता दिया मदर अब इसावेला को लेकर बहुत ही वरीड है। उसका हस्बन से समझाता है कि इसावेला बहुत ही प्यूटिफुल है। उसे ओफर मिली होगी। शायद वो रिफ्यूज नहीं कर पाए। अब नेकसेन में इसावेला पुलिस को स्टेटमेंट दे रही है। एक्च्वल में को एक आदमी ने अप्रोच किया था। उसने उसके साथ सोने के लिए इसावेला को एक डील दी। अपना नंबर देखकर वहां से चला गया। इसावेला कहती है कि मैंने सोचा और मुझे लगा कि मुझे ट्राय करना चाहिए। जब वो उस आदमी के साथ थी तो उसे कुछ कुछ फील नहीं हुआ। जब पहली बार वो अपने फर्स बॉइफ्रेंट के साथ थी तभी उसी कुछ भी फील नहीं हुआ था। वह कहती है कि फर्स टाइम यह सब करना मुझे अच्छा नहीं लगा। बर बाद में मुझे फिर से करना चाहिए ऐसा लग रहा था। उसने फिर एक सेकंड फोन ले लिया उसे से हो क्लायन्ट से बात करती थी। लेड़ी ऑफिसर उसे पुछती है क्या तुम कंटिन्यू करने वाली हो। इसबेला कहती है कि मुझे पता नहीं है। ऑफिसर उसे समझा थी है कि यह बहुत ही डेंजरस था। तुमारे साथ कुछ भी ह हो सकता था। इसबेला ने जो भी सब पैसे कमाये थे यह सब अब उसकी मदर रखने वाली है। डिनर डेवल पर डिसकेशन होती है कि उस मने के साथ क्या किया जाए। तो मदर कहती है कि हम इसे डोनेट कर देंगे। इस बात को लेकर इसबेला बहुत ही अपसेट है। मदर डिसकेशन होती है कि इसबेला के पैसों के साथ क्या करना चाहिए। तेरबिस्ट कहता है कि वो उसने कमाये हैं यह उसे ही मिलनी चाहिए। एक दिन इसबेला के फैमिली फ्रेंड्स अपने बचों को घर पर छोड़ कर पहार जाने वाले थे। इसबेला को वो बेबी सेट क पास आकर बढ़ती हैं उन्हें देखकर हसने लग जाती हैं वो पोछता है कि तुम यह क्या कर रहे हो कहती है कि तुम बहुत ही फणी हो तुम मुझे बहुत हसाते हो स्टेब डैड्स उससे समझाने की कोशिश करते हैं कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम एक टिनेजर हो अधर कहती है कि मुझे इजावेला से घीना दिया है नेकसिन में हम देखते है कि इजावेला अपने थेरपीस्ट के पास आई हुई है थेरपीस्ट उसे पुछता है कि उस आदमी के मर जाने के पाद तुमने स्टॉप यू कर दिया वो गहती है कि मैं जौज से बहुत बार मि इंटिमेट हुए थे इजावेला फिर खेती है कि मुझे बहुत ही करत लगा पहली बार मैं जो काम कर रही हो एक करते हुए मुझे ड़टी लगा इसके बाद वो कंटिनू करना नहीं चाहती थी इसके बाद नेकसिन में हम देखते है इजावेला की फ्रेंड का ब्रेक अप पसन करता है वो फिर डिर्क lays फूच ले में क्या मैं किस कर सकता हूं वो थोड़ी सोच कर उसे आ कह देती है यह दोनों फिर पार्टी में आकर डांस करते हैं राद बहो बाते करते हैं सीटे में घूमते हैं पैरिस का फे्मस ब्रिज दे लव लॉड परीज इसको भी विजि पेला अब एलेक्स के साथ नहीं रहना चाहती है उससे कहती है कि मैं तुम्हारे प्यार में नहीं हूं उससे ब्रेकप कर लेती है जिस एकसाइटमेंट के लिए वोगों से मिलती थी उसकी लाइब से मिसिंग है उसके पास अभी भी उसका दूसरा मोबाइल है इसे ओऊं करकर देखते हैं तो उसके previous client से बहुत सारे messages उसे आये हुए हैं एक message George की wife की तरफ से हैं उससे मिलना चाती हैं जहाँ पर George और Isabella मिलते थे वही पर यह मिलते हैं George की wife है दिये कि जिस लड़की से मेरा husband मिलता था एक बार मुझे उससे देखना था Isabella उसे sorry कहती है wife कहती है कि तुम वह कहती है कि तुम बहुत ही beautiful हो तुम में एक दर्थ है यही चीज थी जो George भी Isabella को कहता था George की wife कहती है कि में भी जब यंग थी तो तुमारी जैसे ही दिखती थी अगर हम इसे फिरसे analyze करें तो George अपनी young wife को याद करता था Isabella के साथ पहले कभी भी वह intimate नहीं हुआ था उ George की wife को intimidating लगता है इसके बाद वो Isabella को George की जहाँ death हुई थी वहाँ पर लेकर आती है वो गहती है कि एक बार मुझे room देखना था Isabella भी यही चाहती थी उसके पास आकर उसे लेटने के लिखेती है जिस तरह से George Isabella को सहलाता था उसी तरह से wife पी Isabella को सहला कर उसे सुरा देत है Isabella जब उठी तो George की wife वहां से चली गई थी यही movie end हो जाती है आपको लग सकता है कि बहुत ही abrupt ending है और ऐसा नहीं है और हम देखें तो Isabella और George की wife यह दोनों closure जाती थी जोर्च की wife देखना चाहती थी कि वह कौन थी इसके बाद George चाय करता था जब उसने Isabella को देखा तो उसे उसका reason पता चल गया शायद George और उसकी wife की relationship जैसे पहले थी वैसी नहीं रही वो अपनी wife को miss करता था Isabella में भी उसे अपनी wife ही दिखी जोर्च की तरह Isabella को सहला कर वो अब इस situation से move on कर गए Isabella के ending के बारे में हम बात करें जोर्च की मर जाने के बाद वो भी disturb हो चुकी थी उसके बाद उसकी relationship होई है पर सही से closure नहीं मिला था जोर्च की wife से मिलने के बाद उसे बेशायद closure मिल चुका है Isabella के बारे में आपको बहुत सारी चीज़े कलत लग सकती है और वो थी गलत एक fact यह भी है क्यों एक teenager थी इस age में हर कोई अपने आपको ढूड़ने की अप्रोच था इसी तरह से movie end होती है और आज का वीडियो हम यही खतम करते है और आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आध रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इंटूशन आइकोन द और अब हमने आपका ख्यार रखिया है